डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है, Ch. 15, और इस चैप्टर का नाम है Eidgaah। बहुत ही फेमस चैप्टर है ये, और इस चैप्टर का राइटर जो है ईदगाह का प्रेमचंद है, और प्रेमचंद एक बहुत ही फेमस राइटर है। उनके शब्द इतने अच्छे शैली में होते हैं कि पढ़ने वाला जो है किसी भी उसका स्टोरी जो होता है पढ़ने वाला उस पर चिपक जाता है। यह बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इसमें अमीना है जो एक बूढ़ी दादी है और उसका एक पोता है जिसका नाम है हामिद। और इस कहानी को अलग-अलग क्लास में भी दिया रहता है, इसको शॉर्ट करके दिया रहता है। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि आप लोग इस स्टोरी को पढ़ चुके होंगे और जानते होंगे कि इस स्टोरी में क्या दिया हुआ है, फिर भी मैं इसके बारे में थोड़ा बहुत बतला देता हूँ। अगर कोई बच्चा नहीं पढ़ा होगा तो उसे पता चल जाएगा। तो यहाँ पे ईद का महीना है, रमज़ान उसको बोला जाता है, ईद का ये त्यौहार है। और ईद आने से पहले 30 रोज़ा रखना पड़ता है। यहाँ पे जैसे दिया हुआ है रमज़ान के पूरे 30 रोज़ों के बाद, मतलब रमज़ान एक महीना है, जैसे हम लोग हिंदी में महीना होता है, अब पूस माघ फागुन इस तरह से होता है, तो उसमें भी उर्दू में रमज़ान एक महीना आता है और इस महीना में रोज़ा रखना पड़ता है उन लोगों को। तो विशेष मुझे बतलाने की ज़रूरत नहीं, आप लोग जानते ही हैं रोज़ा में दिन में खाना नहीं पड़ता है, रात में सिर्फ खाया जाता है। इस तरह से रोज़ा रखा जाता है। तो रोज़ा 30 रोज़े के बाद ये ईद का त्यौहार आता है। यहाँ पे अब ईदगाह जाने की तैयारी, जहाँ ईदगाह एक मेला लगता है वहाँ पे, और सारे जितने मुस्लिम भाई होते हैं वहाँ पे एक साथ नमाज़ पढ़ते हैं और फिर एक दूसरे को बधाई देते हैं ईद का। अब यहाँ पे उसी की तैयारी चल रहा है। यहाँ पे पूरे गांव में मेला जाना है, ईदगाह के मेले में जाना है, इसी की सारी तैयारी चल रही है। और यहाँ पे जिस तरह से ये वर्ड दिया गया है, ईदगाह जाने की तैयारियाँ हो रही है, किसी के कुर्ते में बटन नहीं है, पड़ोस के घर से सुई तागा लेने दौड़ा जा रहा है, किसी के जूते कड़े हो गए हैं, इस तरह का जो दिया हुआ है, इतने सारे इस तरह का वर्ड्स यूज किया गया है। प्रेमचंद वर्ड्स को यूज़ करने में इतने माहिर हैं कि वो उनके वर्ड अगर कोई भी पढ़ता है तो जैसे कि मैंने बतलाया कि वो स्टोरी में वो चिपक जाता है। इसी तरह से ये वर्ड दिया हुआ है, अरे बिल्कुल ये सही वर्ड है। क्यों सही है? क्योंकि इन चीज़ों से मैं गुजर चुका हूँ। हम लोग जब मेला जाया करते थे तो अब बगल में जैसे गांव जो होता था उसके अगल बगल में कहीं भी मेला लगता था तो एक साथ पूरे मोहल्ले के लोग तैयार होते थे कि इतना बजे जाना है मेला में, और सारे लोग एक साथ इकट्ठा होकर के आधा गांव जो होता है अब समझिए कि वो लोग मेला जाया करता था, इस तरह का स्थिति होता था। तो यहाँ पे जो वर्ड्स लिखा हुआ है बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है, वो चीज़ मैं देख चुका हूँ। इस तरह से सारे लोग एक साथ तैयार हो रहे हैं। अब जल्दी जल्दी जो है बैलों को सानी पानी देना है और लौटते लौटते दोपहर हो जाएगा, इस तरह से यहाँ पे बतला रहा है। और बच्चे की खुशी का ठिकाना नहीं रहता था।
तो यहाँ पे दिया हुआ है, बार बार अपने जेब से खजाने को निकाल कर गिनते थे, मतलब जो पैसा उसके पास हुआ करता था वो बार बार निकाल के गिनते थे कितने पैसे हैं, दो रुपया चार रुपया, उस समय उतना पैसा बहुत ज़्यादा हुआ करता था। और सभी के मन में खुशी इतनी है, वो सभी सोच रहे हैं कि वहाँ जाएंगे, वहाँ पे झूला झूलेंगे, मिठाइयाँ खरीदेंगे, खिलौने खरीदेंगे, इसीलिए बहुत ज़्यादा खुश हुआ करते थे बच्चे वहाँ पे। अब यहाँ पे अमीना जो है इसकी दादी है और ये काफ़ी परेशान है। क्यों परेशान है? क्योंकि गरीबी से परेशान है। इसके पास अपने बच्चे को दिलाने के लिए उसके पास नए कपड़े नहीं हैं, पुराना टोपी उसके पास है, घर में खाने के लिए कुछ खाना पीना नहीं है। इस तरह की चीज़ें इसमें दिखाया गया है। अब इसके बावजूद भी इस कहानी में क्या घटना घटता है ये बहुत मायने रखता है। तो आइए देखते हैं आगे। अमीना इस बात से दुखी है कि ईद का महीना, ईद का त्यौहार आया हुआ है, लेकिन उसके पास कुछ भी नहीं है। उसके बच्चे के पास जूता भी नहीं है कि वह पहन के मेला जा सके, और अगर वह जाता है मेला तो उसके पैरों में छाले पड़ जाएंगे, क्योंकि उस समय गाड़ियाँ नहीं चला करती थी या बहुत कम गाड़ियाँ हुआ करती थी, और वैसे स्थिति में सारे लोग पैदल ही जाया करते थे और पैदल ही आया करते थे। और उसके पास पैसा भी नहीं है कि वो क्या करेगा जाके वहाँ पे, क्या खिलौना खरीदेगा, क्या मिठाई खरीदेगा। इसीलिए अमीना काफ़ी परेशान है। लेकिन हामिद जो है उसके अंदर इतनी खुशी है और उसके अंदर इतना कॉन्फिडेंस भरा हुआ है कि वो क्या कह रहा है, तुम डरना नहीं अम्मा, मैं सबसे पहले आऊँगा। उसको पता है कि उसकी दादी को उसका बहुत चिंता है, इसीलिए वो अपनी दादी को ढाढ़स बना रहा है कि मैं सबसे पहले आ जाऊँगा, इसीलिए तुम परेशान मत होना। अब उसके पैरों में जैसे पर लग गया, अब जूते तो नहीं है लेकिन मन में अंदर में इतनी खुशी है कि बिल्कुल भी रुका नहीं जा रहा है। उसके पैरों में लग रहा है कि पर लग गया है, पंख लग गया है, इस तरह से वो चल रहा है। सभी एक साथ चल, चले जा रहे हैं और उस प्रकार से जैसे बच्चे चलते थे तो बड़े लोग जो हुआ करते थे उन सबसे दौड़ कर आगे निकल जाते थे। यहाँ पे दिया हुआ है कभी सब के सब दौड़ कर आगे निकल जाते, फिर किसी पेड़ के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते। तो बच्चों को इस तरह से मेला जाने के समय कई सारे इस तरह की हरकतें करते हैं जो काफ़ी अच्छा लगता है उन लोगों को। फिर चलते चलते बड़ी बड़ी इमारतें आने लगती है, अदालत आ, आने लगता है, कॉलेज, क्लब घर, मतलब शहरों में जो बड़ी बड़ी इमारतें होती है इस तरह की चीज़ें आने लगती है। और फिर मिठाइयाँ जो सजी होती है वो सारे दिखने लगते हैं। कई सारी दुकान, इतनी सारी मिठाइयाँ कौन खरीदता है, कौन खाता है, इस तरह की सवाल हामिद के मन में उठ रहा है। और अचानक ईदगाह दिखाई पड़ता है। उसका फर्श जो है वहाँ पे जाजिम बिछा हुआ है, मतलब वो जो जाजिम होता है, चादर होता है, वो बिछा हुआ है, बड़ा चादर जो होता है। और उसमें सभी जो रोज़ेदार है, जो रोज़ा रखे हुए हैं, जो नमाज़ पढ़ने वाले हैं, वो सभी एक पंक्ति में खड़े हैं। और जो ग्रामीण गांव के लोग जो गए हैं वहाँ पे, तो उन लोग भी वो पंक्ति में लग जाते हैं वजू करने के बाद। और वजू क्या होता है, हाथ पैर धोना होता है पानी से, ये वजू होता है। और उसके बाद उन लोग वहाँ पे लग जाते हैं और फिर एक साथ नमाज़ पढ़ते हैं। तो इसकी व्यवस्था कितनी सुंदर है, यहाँ पे जैसे बतलाया गया है, हज़ारों सिर एक साथ सिजदे में सिर झुक जाते हैं, सिजदे में झुक जाते हैं, मतलब सजदे में मतलब आदरपूर्वक भगवान के सामने सिर झुक जाते हैं, उसी को लिखा गया है कि सिजदे में झुक जाते हैं और फिर एक साथ ही खड़े हो जाते हैं। ऐसा लगता है ये जैसे भ्रातृत्व मतलब भाईचारे का एक सूत्र बंधा हुआ है, सभी एक भाई जैसे हैं, इस तरह से बतलाया जा रहा है यहाँ पे। नमाज़ पढ़ने के बाद सभी आपस में गले मिलते हैं और सभी मेला की ओर चल पड़ते हैं। वहाँ बहुत सारा दुकानें लगी हुई है, मिठाई की दुकानें हैं, खिलौने की दुकान है और सभी जिनको जो पसंद है वो खरीद रहे हैं। वहाँ पे बच्चे काफ़ी एक्साइटेड हैं और कुछ बच्चे हिंडोला मतलब चक्री जो होता है उसमें चढ़ जाते हैं, वहाँ पे झूला झूलते हैं। उन लोगों को लगता है कि आसमान तक पहुँच जा रहा है उसका झूला, फिर ज़मीन पे नीचे आ रहा है, इस तरह से चरखी है। और बच्चे वहाँ पे खिलौनों के पास चले जाते हैं, वहाँ कई सारे खिलौने हैं। अब हामिद सोच रहा है कि अगर मैं चरखी पे घूमता हूँ, उसके पास मात्र तीन पैसे हैं, अगर वह चरखी पे घूमता है तो उसका पैसा ख़त्म हो जाएगा, तो वो अपने पैसे को वहाँ पे ख़त्म नहीं करना चाहता है। वो कुछ ऐसा जगह ख़त्म लगाना चाहता है पैसे को कि कुछ काम आ जाए। अब बच्चे, दूसरे बच्चे जो है जिनके पास अधिक पैसे हैं, वो कुछ खिलौने खरीद रहे हैं। यहाँ पे देख रहे हैं, अब खिलौने लेंगे। दुकानों में कतार लगी हुई है, मतलब दुकानों में भीड़ है। बच्चे अपने अपने पसंद के खिलौने ले रहे हैं, जैसे कि महमूद है, महमूद सिपाही लेता है, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला, इस तरह से। उसके बाद मसक, ये मोहसिन जो है वो भिस्ती भिस्ती ले लेता है, उसको भिस्ती पसंद आता है तो वो दूसरा खिलौना ले लेता है। उसके बाद नूरे है, नूरे क्या लेता है, एक वकील, वकील को ले लेता है। नूरे को वकील से प्रेम है, काला चोगा, नीचे सफ़ेद अचकन, इस तरह से ऐसा लगता है जैसे कि अभी अदालत से बहस करके आ रहा है। इस तरह से सब दो दो पैसे के खिलौने ले लेता है और हामिद के पास तीन पैसे ही है, तो इतने महंगे खिलौने वो कैसे लेगा। उसके पास जो पैसे हैं उसका वैल्यू वो जान रहा है कि अभी वो हाथ से छूटा और टूट के गिर पड़ेगा, सब चूर चूर हो जाएगा और दो पैसे जो है उसका चला जाएगा, इसीलिए वो नहीं लेता है। अब सभी जो है मिठाइयों के पास जाते हैं, कितनी सारी मिठाइयाँ हैं, सभी मिठाइयों को देखकर ललचाने लगते हैं और कुछ लोग जो है मिठाइयाँ खरीदते भी हैं। मिठाइयों के बाद कुछ दुकानें लोहे की चीज़ों की है, कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की है। अब लोहे की दुकान पे हामिद जो है आके रुक जाता है। उसको ख्याल आता है कि तवे से रोटियां उतारती है तो दादी की हाथ जल जाता है, इसीलिए वो सोचता है कि एक चिमटा ले लिया जाए, इससे क्या होगा कि दादी की हाथ कभी नहीं जलेगी, वह चिमटे से रोटी पकाया करेगी। उसके साथ वाले बच्चे जो है सभी ने मिठाइयाँ खरीदा, लेकिन उसे कोई भी नहीं दिया। अब हामिद मिठाइयों के बारे में क्या सोच रहा है, वह सोच रहा है कि मिठाइयाँ खाने से मुंह में किसी को दर्द होगा, किसी को दांत में प्रॉब्लम होगा, फुंसियाँ निकलेंगी और वह लालची बन जाएगा। फिर वो ज़्यादा ज़्यादा मिठाइयाँ खाना चाहेगा और फिर घर से पैसे चुराया करेगा, पैसे चुराएगा तो फिर घर से वो मार भी खाएगा। इस तरह से सोचकर वो मिठाइयाँ नहीं लेता है।
और ये सारी बातें किताबों में भी लिखी गई है, तो किताबों में झूठ बिल्कुल भी नहीं लिखा गया है। तो यह सब सोचते हुए वह वहाँ से निकल जाता है। फिर आगे उसे चिमटा का जो दुकान दिखाई पड़ता है और वह दुकानदार से पूछता है कि यह चिमटा कितने का है। तो दुकानदार उसको छः पैसा बतलाता है। हामिद को लगता है कि शायद मैं इसे नहीं ले पाऊंगा, लेकिन वह अपने दिल को मजबूत करके बोलता है कि ठीक ठीक इसका कीमत बतलाओ। फिर वह एक पैसा घटा देता है, कहता है कि पाँच पैसे में इसे खरीद सकते हो। लेकिन हामिद के पास सिर्फ तीन पैसे थे, इसीलिए वह तीन पैसे कहकर और आगे निकल जाता है कि तीन पैसे में अगर देते हो तो ठीक है, वरना फिर आगे निकल जाता है। वह दुकानदार जो होता है हामिद को फिर बुलाकर और उसको तीन पैसे में वह चिमटा दे देता है। जब उसके दोस्त उसको चिमटे के साथ देखते हैं तो उस पर हंसते हैं कि अरे बुद्धू, ये चिमटा तुम भला क्या करोगे। हामिद अपने चिमटे की तारीफ करते हुए बोलता है, मेरा चिमटा चाहे तो तुम्हारे खंजरी का पेट फाड़ डाले। मतलब उसके खिलौने जो जितने भी बच्चे खिलौने लिए थे तो उस, उसके चिमटे के सामने कुछ भी नहीं थे। अपने चिमटे को वो फेंक कर देखा, दिखा दिया कि देखो मेरा चिमटा बहादुर चिमटा है, बहादुर शेर है, कि अपने तुम अपने खिलौनों के गिरा कर देखो कि चूर चूर हो जाएगा। इस तरह से अपने चिमटे का वो सभी पे रोब जमा रहा था। हामिद अपने चिमटे को इस प्रकार से तारीफ करता है, उसकी इसको इस प्रकार से प्रशंसा करता है कि उसका चिमटा सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है और सभी बच्चे उसके चिमटे को अब लेना चाहते हैं, उसके चिमटे को छूना चाहते हैं। बारी बारी से सभी को चिमटा छूने के लिए दिया जाता है और हामिद जो है बारी बारी से उन तीनों का जो खिलौना था उससे वो खेलता है थोड़ा सा, और फिर अंततः वो सारे लोग घर की ओर रवाना हो जाते हैं। और फाइनली जब हामिद घर पहुंचता है और उसकी दादी उसकी आवाज़ को जब सुनती है तो वह दौड़ कर आती है और उसको गोद में उठा लेती है और वह चिमटे को देखती है और चौंक जाती है, बोलती है चिमटा कहाँ से आया? और हामिद बतलाता है कि मैंने इस चिमटा को खरीद लिया। तो पूछती है कितने पैसे में लिए? तो बतलाता है कि मैंने इसे तीन पैसे में लिए। तो अमीना जो है छाती पीट लेती है, मतलब बच्चे को जो है जिस जिस लिए पैसे दिए गए थे वैसा कुछ काम किया नहीं, मिठाई नहीं लिया, खिलौना भी नहीं लिया, और लिया तो क्या चिमटा लिया, इसीलिए वह छाती पीट लेती है। और यहाँ तक कि वह भूखा रहा, दोपहर तक कुछ खाया भी नहीं, कुछ पिया भी नहीं, और ये चिमटा लेके आ गया कि सारे मेले में तुम्हें यह लोहे के चिमटा ही मिला। तो उसने नज़र झुकाकर क्या कह रहा है, तुम्हारी उंगलियां तवे से जल जाती थी इसलिए मैंने लिया। अब यहाँ पे इस लाइन को सुनते ही अमीना जो है उसकी क्रोध, उसका गुस्सा बिल्कुल भी एकदम शांत हो जाता है और वह सोचने लगती है कि इतना छोटा बच्चा और इसके अंदर इस तरह का इतना बड़ा त्याग, इतनी बड़ी सद्भावना और इतना विवेक कहाँ से आया।
कि सभी बच्चे खिलौने मिठाई खरीद रहे हैं, मिठाई खा रहे हैं, लेकिन इस बच्चे ने उन सारे चीज़ों को छोड़कर अपनी दादी की याद किया। उसकी दादी की क्या परेशानी था, क्या दिक्कत था, उसके बारे में इसके दिमाग में चल रहा था और उसके वजह से इसने ये चिमटा लिया। तो वह बहुत ही खुश हो जाती है और अपने बच्चे को गले से लगाकर रोने लगती है और उसकी, उसको काफ़ी दुआएं देने लगती है। उसको, उसकी आंखों से आंसू की बूंदें गिरती रहती है, वो रुकने का नाम नहीं लेती है। इस तरह से इतना भावुक जो है ये स्टोरी लिखा गया है और इस तरह की स्टोरी जो है प्रेमचंद की ही स्टोरी में इतना करुणामय स्टोरी जो होता है वो प्रेमचंद की ही कहानी मिलता है। तो इस तरह की बहुत सारी कहानियां हैं प्रेमचंद का और जितनी बार भी प्रेमचंद की स्टोरी मुझे मिला है मैं तो कभी छोड़ता नहीं, लगातार पढ़ता रहता हूँ। लेकिन प्रेमचंद की कई सारे उपन्यास भी हैं, उस उपन्यास काफ़ी लंबे होते हैं इसीलिए मैंने पढ़ा नहीं है। बहुत सारी कहानियाँ इनका जो भी चैप्टर में मिलता है वो सारी कहानी मैं लगभग लगभग पढ़ चुका हूँ। तो अगर आप पढ़ते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि प्रेमचंद का जो स्टोरी होता है वो कितनी शैली में लिखा होता है। तो आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है, इसको आप लोग जरूर एक दो बार पढ़ें। शब्दार्थ का आधा भाग यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू काफ़ी सारा क्वेश्चन दिया गया है। सबसे बड़ी बात है चैप्टर लंबा है और इसमें क्वेश्चन भी काफ़ी सारा दिया हुआ है। यहाँ पे उत्तर दीजिए, इसमें दस क्वेश्चन दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे भाव स्पष्ट करने के लिए, आशय स्पष्ट करने के लिए जो दिया हुआ है इसमें भी चार क्वेश्चन दिया हुआ है। इसीलिए मैं आप लोगों को एक बार में सारा आंसर नहीं दे पाऊँगा। तो यहाँ पे मैं अभी एक से लेकर छः तक का आंसर दे रहा हूँ। उसके बाद कुछ जो है मैं आप लोगों को शॉर्ट क्वेश्चन भरने के लिए जो दिया गया है उसमें से एक दो कर देता हूँ। तो हम लोग सबसे पहले इसको करते हैं, ईद के दिन गांव के बच्चे क्यों प्रसन्न थे। यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर वन का आंसर, ईद के दिन गांव के बच्चे क्यों प्रसन्न थे। ईद रमजान के पूरे तीस रोज़ों के बाद आई है। बच्चे Eidgaah जाने की खुशी में फूले नहीं समा रहे। सब Eidgaah जाने की तैयारी कर रहे हैं। कोई पड़ोसी के घर से सुई तागा लेने दौड़ा जा रहा है, कोई जूतों में तेल डालने तेली के घर भागा जाता है, बैलों को जल्दी जल्दी सानी पानी दिया जा रहा है। आते आते दोपहर हो जाएगी। बच्चे सबसे ज़्यादा प्रसन्न हैं। रोज़े बड़े बूढ़ों के लिए है, इनके लिए तो ईद है। बार बार अपनी जेब से पैसे निकाल कर गिनते हैं और फिर खुश होकर अपनी जेब में रख लेते हैं। तो यहाँ पे जो आंसर दिया गया है कुछ अपना वर्ड मिलाकर और कुछ जो बुक्स का वर्ड भी मिलाकर दिया गया है। तो इस तरह का आंसर जो है आप खुद क्रिएट भी कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपको इस आंसर को याद रखने में आसान हो जाएगा और कभी भी आप एग्जाम में इस आंसर को लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है, अमीना अपनी कोठरी में बैठी क्यों रो रही है। देखते हैं क्या आंसर है।
क्वेश्चन नंबर टू का आंसर यहाँ पे है, आज ईद का दिन है। इस दिन का इंतज़ार सभी को बड़ी बेसब्री से रहता है। सभी के लिए यह दिन खुशियों से भरा होता है, परंतु अभागिन अमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही थी। ईद का दिन है और उसके घर में एक दाना भी नहीं है। वह किस प्रकार ईद मना सकेगी? वह हामिद को नए कपड़े कहाँ से लाकर देगी? वह अपनी गरीबी को देखकर निराशा में डूबी जा रही है। क्वेश्चन नंबर थ्री, यह इस प्रकार का क्वेश्चन है, ये काफ़ी छोटा क्वेश्चन है। हामिद की जेब में कुल कितने पैसे थे? तो उसके पास ज़्यादा पैसे थे नहीं। हामिद की जेब में कुल तीन पैसे थे। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर यहाँ पे है, Eidgaah के फर्श पे जाजिम बिछी हुई है नमाज के लिए। रोजेदारों की पंक्तियाँ एक के पीछे एक लगी हुई है, न जाने कितनी लंबी चली गई है। यहाँ कोई भेदभाव नहीं है, यहाँ अमीर गरीब का फ़र्क कोई नहीं देखता, सभी यहाँ अपने हैं। ग्रामीणों ने भी वजू किया और पीछे पंक्ति में खड़े हो गए। नमाज की व्यवस्था कितनी सुंदर है। हजारों सिर एक साथ सिजदे में झुक जाते हैं, फिर सब एक साथ खड़े हो जाते हैं। मानो ऐसा लगता है जैसे सभी भाईचारे के बंधन से एक साथ बंधे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, क्वेश्चन नंबर फाइव में यहाँ पे दिया हुआ है, महमूद, मोहसिन और नूरे मेले में से क्या-क्या खरीदते हैं, उन चीज़ों की विशेषताएं बताएं। महमूद सिपाही लेता है, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला, कंधे पर बंदूक रखे, मालूम होता है अभी कवायद किए चला आ रहा है। मोहसिन को एक भिस्ती पसंद आ गया, कमर झुकी हुई, ऊपर मसक रखे हुए है, मसक का मुंह एक हाथ से पकड़े हुए है। मोहसिन इसे लेकर बहुत खुश है। नूरे ने एक वकील खरीद लिया है, काला चोगा, नीचे सफ़ेद अचकन, एक हाथ में कानून का किताब लिए हुए, मालूम होता है अभी किसी अदालत से जिरह किए चले आ रहे हैं। और क्वेश्चन नंबर सिक्स, लोहे की दुकान पर चिमटे को देखकर हामिद के मन में क्या विचार आता है? लोहे की दुकान पर चिमटे को देखकर हामिद रुक जाता है। वहाँ कई चिमटे रखे हुए थे। उसे ख्याल आता है कि दादी के पास चिमटा नहीं है, तवे से रोटियाँ उतारती है तो उसका हाथ जल जाता है। यदि यह चिमटा दादी को लेकर दे दूं तो वह कितनी प्रसन्न होंगी, फिर उसकी उंगलियां कभी नहीं जलेगी। तो इस वीडियो में मैं इतना ही क्वेश्चन दे रहा हूं और आगे का क्वेश्चन अगले वीडियो में मैं दूंगा। तो इस वीडियो में मैं कुछ शॉर्ट क्वेश्चन भी कंप्लीट कर दे रहा हूँ। यहाँ पे ये है फोर नंबर का, और यहाँ क्या दिया हुआ है, ये व्यक्ति क्या काम करते हैं, वकील। वकील का क्या काम होता है? तो वकील का काम होता है मुकदमा लड़ना, जिसको केस बोला जाता है, केस लड़ना। उसके बाद सिपाही, सिपाही का क्या काम होता है, समाज में गैर कानूनी कार्य को रोकना, अगर कोई गैर कानूनी कार्य करता है तो उसको रोकना। भिस्ती, भिस्ती का कार्य क्या होता है, मैं आप लोगों को भिस्ती दिखा देता हूँ स्क्रीन पे। भिस्ती का कार्य होता है, ये पुराने ज़माने में होता था, वो मशक में पानी भरकर चलता था, मशक में पानी ढोता था।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे रिक्त स्थान को भरने के लिए कहा गया है। तो इसमें रमज़ान के पूरे तीस दिनों बाद आज ईद आई है। अमीना का दिल कचोट रहा है। उसके बाद खिलौनों के बाद मिठाइयाँ आती है। हामिद ने खंजरी की ओर उपेक्षा से देखा। ग्यारह बजे सारे गांव में हलचल मच गई। और इस चैप्टर में जो भी क्वेश्चन बचे हुए हैं उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करूंगा। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसके अगले क्वेश्चन को पाने के लिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।